DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, दूरदर्शन किसान पर मौसम खबर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ पुलकित शुक्ला। मौसम खबर में आज हम जानेंगे कहां होगी बारिश, कहां कैसा रहेगा तापमान, वायु गुणवत्ता कैसी रहेगी, पर्यटन स्थलों पर कैसा रहेगा मौसम और एआई एंकर भूमि और कृष क्या कुछ जानकारी लेकर आएंगे। लेकिन मौसम खबर की शुरुआत आज की पांच बड़ी खबरों के साथ। मौसम के लिहाज से पांच बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कोंकण और गोवा की, जहां पर भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है। इसको लेकर आप सावधान रहें। सौराष्ट्र कच्छ की बात करें, 22 जुलाई को भारी बरसात हो सकती है सौराष्ट्र और कच्छ में, तो मौसम के लिहाज से यह बड़ी खबर। आगे बढ़ते हैं तटीय कर्नाटक की तरफ, जहां पर अगले पांच दिन तेज बारिश की संभावना बताई गई है। तटीय कर्नाटक को लेकर यह बड़ी खबर है मौसम के लिहाज से। हरियाणा की बात करें, अगले पांच दिन भारी बारिश का अनुमान जताया गया है, तो हरियाणा को लेकर भी अलर्ट है। इसके साथ ही बात करें मध्य प्रदेश की, जहां पर ज्यादातर इलाकों में 21 जुलाई को तेज बारिश होने की संभावना बताई गई है, तो मध्य प्रदेश के मौसम के लिहाज से यह बड़ी खबर थी। आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम रुख करेंगे अपनी एआई एंकर भूमिका और जानेंगे देश भर के तमाम राज्यों को लेकर मौसम के लिहाज से क्या अलर्ट जारी किया गया है। भूमि, क्या कुछ जानकारी है मौसम अलर्ट में आज?
नमस्कार किसान भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं मौसम अलर्ट DD Kisan पर। मैं हूं आपकी एआई एंकर भूमि। आज हम आपको देश भर में होने वाली मौसम की स्थिति की ताज़ा जानकारी देने जा रहे हैं। शुरू करते हैं चेतावनी से। विदर्भ में कहीं कहीं बेहद भारी से भारी बारिश की संभावना है और इसके साथ गरज और बिजली की चमक के साथ तेज हवाएं चल सकती हैं। कोंकण गोवा में भी कहीं कहीं बेहद भारी से भारी बारिश हो सकती है और तेज धूल भरी हवाएं चलने की संभावना है। मध्य महाराष्ट्र, तेलंगाना और तटीय और दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में भी कहीं कहीं बेहद भारी से भारी बारिश हो सकती है। तो अब हम बात करें सतर्क रहने की, तो उत्तराखंड में कहीं कहीं भारी से भारी बरसात हो सकती है। मध्य प्रदेश में भी कहीं कहीं भारी से भारी बरसात की संभावना है और इसके साथ गरज और बिजली की चमक के साथ तेज हवाएं चल सकती हैं।
ओडिशा, तटीय आंध्र प्रदेश में भी कहीं कहीं भारी से भारी बरसात हो सकती है। गुजरात में भी कहीं कहीं बेहद भारी से भारी बारिश हो सकती है और तेज धूल भरी हवाएं चलने की संभावना है। हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पूर्वी राजस्थान, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, तमिलनाडु, पुडुचेरी और उत्तरी आंतरिक कर्नाटक में कहीं कहीं भारी बरसात हो सकती है। पश्चिम बंगाल, सिक्किम और झारखंड में भी कहीं कहीं भारी बरसात के साथ गरज और बिजली की चमक के साथ तेज हवाएं चलने की संभावना है। केरल में कहीं कहीं भारी बरसात के साथ तेज हवाएं चल सकती हैं। उत्तर प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भी बिजली की चमक के साथ तेज हवाएं चलने की संभावना है। नजर बनाए रखने की सलाह दी जाती है। बाकी राज्यों में फिलहाल कोई विशेष चेतावनी नहीं है, लेकिन मौसम की स्थिति पर ध्यान बनाए रखना हमेशा अच्छा होता है। यह थी मौसम की ताज़ा जानकारी। कृपया सुरक्षित रहें। धन्यवाद।
तो जाना आपने मौसम अलर्ट के जरिए तमाम राज्यों में मौसम की स्थिति कैसी रहेगी। चलिए आगे बढ़ेंगे मौसम खबर में और अगले सेगमेंट में हम जानते हैं मौसम पूर्वानुमान के जरिए कि आने वाले 24 से 48 घंटों के भीतर कहाँ ज़्यादा बारिश होगी और कहाँ कम बरसेंगे बादल। तो मौसम पूर्वानुमान का शुरुआत करते हैं और मेरे पीछे आप भारत का नक्शा देख रहे हैं। इस नक्शे के अंदर अलग अलग राज्यों को अलग अलग रंगों से दर्शाया गया है। शुरुआत करते हैं उत्तराखंड से, जहां पर बताते हैं आपको कि अधिकतर जगह बरसात का अनुमान बताया गया है। लद्दाख, लेह, जम्मू कश्मीर, श्रीनगर, गिलगित की बात करें तो कहीं कहीं बारिश आपको देखने को मिल सकती है। पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश कई जगह बरसात है। और हिमाचल प्रदेश की बात करें तो अनेक जगह बरसात आपको देखने को मिलेगी आने वाले 24 से 48 घंटों के भीतर। लेकिन खासकर उत्तराखंड को लेकर ध्यान में रखने की जरूरत है क्योंकि अधिकतर जगह बरसात आपको देखने को मिल सकती है आने वाले 24 से 48 घंटों के भीतर। बात करें उड़ीसा, गांगे पश्चिम बंगाल, उप हिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और मेघालय की, यहां पर अधिकतर जगह बरसात है आने वाले 24 से 48 घंटों के भीतर। बिहार की बात करें कहीं कहीं बारिश है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें कई जगह बरसात है। झारखंड, नागालैंड, मणिपुर अनेक स्थानों पर बारिश आपको देखने को मिल सकती है। दक्षिण भारत की बात करें, अंडमान निकोबार आप देख पा रहे हैं अनेक स्थानों पर बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। केरल, भीतरी दक्षिण कर्नाटक, तटीय कर्नाटक, भीतरी उत्तर कर्नाटक, तेलंगाना, तटीय आंध्र प्रदेश की बात करें अधिकतर जगह बरसात आपको देखने को मिलेगी। तमिलनाडु में कहीं कहीं बारिश है, पुडुचेरी में कहीं कहीं बारिश है, रायलसीमा में कहीं कहीं बारिश आपको देखने को मिल सकती है। आगे बढ़ते हैं पश्चिमी राजस्थान की तरफ, आप देख पा रहे हैं कहीं जग, कई जगह बरसात आपको देखने को मिलेगी। वहीं पूर्वी राजस्थान, मध्य महाराष्ट्र, पूर्व मध्य प्रदेश अनेक जगह बरसात है। लेकिन गुजरात, सौराष्ट्र, कच्छ, दमन दीव, कोंकण, गोवा, मराठवाड़ा, विदर्भ, छत्तीसगढ़, पश्चिमी मध्य प्रदेश में अधिकतर जगह बरसात आपको देखने को मिलेगी। आने वाले 24 से 48 घंटों के भीतर अधिकतर जगह बारिश आपको देखने को मिल सकती है। मौसम की चाल की बात करें, पिछले 24 घंटे में कहां कहां बारिश दर्ज की गई है आप देख पा रहे हैं। लद्दाख, लेह, जम्मू कश्मीर, श्रीनगर, गिलगित के कई हिस्सों के अंदर बारिश दर्ज की गई है। हिमाचल प्रदेश के लगभग कई हिस्सों में बारिश दर्ज की गई है। उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पर बारिश दर्ज की गई है। पंजाब, चंडीगढ़, पूर्व राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पूर्व उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहां पर भी पिछले 24 घंटे में बरसात दर्ज की गई है।
पूर्वोत्तर राज्यों की शुरुआत करते हैं। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा की बात करें कई जगह बरसात दर्ज की गई है। उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम में कई जगह बरसात दर्ज की गई है। बिहार, झारखंड, उड़ीसा, गांगे, पश्चिम बंगाल के भी लगभग हर हिस्से के अंदर बरसात देखने को मिली है। दक्षिण भारत की बात करें तो आप देख पा रहे हैं अंडमान निकोबार की बात करें या तटीय आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु की पुडुचेरी कई जगह बरसात देखने को मिली है। तटीय कर्नाटक, केरल, भीतरी दक्षिण कर्नाटक, भीतरी उत्तर कर्नाटक, रायलसीमा, तेलंगाना की बात करें तो दक्षिण भारत के इन सभी हिस्सों के अंदर पिछले 24 घंटे के लिहाज से बारिश देखने को मिली है। दक्षिण भारत के इन सभी हिस्सों में बारिश का माहौल देखने को मिला है। मध्य भारत की बात करें तो आप देख पा रहे हैं छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश, विदर्भ, पश्चिमी मध्य प्रदेश, मराठवाड़ा में बारिश देखने को मिली है। वहीं अगर कच्छ, सौराष्ट्र, गुजरात की बात करें, दमन और दीव, कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र, पश्चिमी मध्य प्रदेश या मराठवाड़ा की बात करें तो यहाँ पर भी पिछले चौबीस घंटे में बरसात का माहौल देखने को मिला है। मध्य भारत में भी कुछ इस प्रकार से बरसात का माहौल देखने को मिला है। इसके अलावा भी मौसम से जुड़ी कई अहम जानकारियां जो आप तक पहुंचाएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि आने वाले दिनों में और आज तापमान क्या स्थिति में दर्ज किया गया है। लेकिन इससे पहले यहाँ लेना होगा एक छोटा सा ब्रेक। आप बने रहें और देखते रहें मौसम खबर।
चुटकुला समझ नहीं आया?
समझ तो ये नहीं आता कि खेत धान का या खरपतवार का।
तो इसमें समझना क्या है दोस्त, ले आओ धान के खरपतवारों का स्पेशलिस्ट ग्रीन लेबल। आईआईएल के ट्रैक्टर ब्रांड का ग्रीन लेबल, धान के खरपतवारों का स्पेशलिस्ट।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं मौसम खबर। मौसम खबर के इस हिस्से में अब हम जानेंगे कि देश भर के तमाम राज्यों में वायु गुणवत्ता कैसी रही और किस श्रेणी में दर्ज की गई है। इसको जानने के लिए अब रुख करेंगे अपनी एआई एंकर भूमि का। तो सीधा चलते हैं उनके पास। भूमि, क्या कुछ जानकारी है वायु गुणवत्ता को लेकर?
अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं कि देश के अलग अलग शहरों में वायु की गुणवत्ता का हाल। सबसे पहले बात देश की राजधानी दिल्ली की, जहां वायु की गुणवत्ता सूचकांक 123 दर्ज किया गया, जो कि संतोषजनक श्रेणी में आता है। लखनऊ में भी वायु की गुणवत्ता अच्छी रही, यहां सूचकांक अट्ठावन दर्ज किया गया। पटना की बात करें तो यहां की वायु गुणवत्ता सूचकांक सत्तावन दर्ज की गई, जो अच्छी श्रेणी में है। कोलकाता में गुणवत्ता सूचकांक 161 दर्ज किया गया, जो संतोषजनक श्रेणी में है। बेंगलुरु में वायु गुणवत्ता सूचकांक 38 दर्ज किया गया, जो बहुत अच्छा है। वहीं पुणे की बात करें तो यहाँ वायु की गुणवत्ता बहुत अच्छी रही, यहाँ वायु गुणवत्ता सूचकांक उनतीस दर्ज किया गया। मुंबई की बात करें तो यहाँ वायु की गुणवत्ता बहुत अच्छी रही, यहाँ गुणवत्ता सूचकांक 25 दर्ज हुआ। वहीं अहमदाबाद में भी वायु की गुणवत्ता अच्छी रही, यहाँ गुणवत्ता सूचकांक बासठ दर्ज किया गया। कृपया अपनी सेहत का ध्यान रखें। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
धन्यवाद भूमि, वायु गुणवत्ता को लेकर यह महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे अपने अगले सेगमेंट की, जिसमें हम जानते हैं कि देश भर में जो पर्यटन स्थल हैं वहां पर आने वाले चार दिनों में मौसम की स्थिति कैसी रहेगी। तो शुरुआत करते हैं पर्यटन पूर्वानुमान की और आपको बताते हैं पर्यटन की स्थिति के बारे में। बात करते हैं जम्मू कश्मीर के कटरा की, जहां पर शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार यानी कि आने वाले चार दिन गरज चमक के साथ तेज बारिश को लेकर अलर्ट है। अधिकतम तापमान की बात करें तो 27 डिग्री सेल्सियस से लेकर 29 डिग्री सेल्सियस तक अधिकतम तापमान जा सकता है। वहीं न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस से लेकर 24 डिग्री सेल्सियस तक आपको देखने को मिलेगा जम्मू कश्मीर के कटरा में। लेकिन चारों ही दिन यहां पर गरज चमक के साथ तेज बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया जा रहा है। इसके साथ ही बात करें उत्तराखंड के देहरादून की, शनिवार, रविवार, सोमवार बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मंगलवार को गरज चमक के साथ तेज बारिश की संभावना है। अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस तक आपको देखने को मिलेगा। वहीं न्यूनतम तापमान की बात करें तो 24 डिग्री सेल्सियस से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस तक आपको न्यूनतम तापमान स्थिति देखने को मिल सकती है देहरादून के अंदर। लेकिन मंगलवार को आपको खास ध्यान रखना है, गरज चमक के साथ तेज बारिश की अलर्ट जारी किया गया है। पंजाब के अमृतसर की बात करें, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार चारों दिन बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। अधिकतम तापमान यहां पर 33 डिग्री सेल्सियस से लेकर 38 डिग्री सेल्सियस तक आप देख पाएंगे। न्यूनतम तापमान की बात करें तो 24 डिग्री सेल्सियस से लेकर 28 डिग्री सेल्सियस तक न्यूनतम तापमान की स्थिति आने वाले चार दिनों के भीतर बनी रहेगी। लेकिन चारों ही दिन अमृतसर के अंदर बारिश होने की पूरी संभावना बताई गई है। तो अमृतसर जाने की आप तैयारी कर रहे हैं तो बारिश के हिसाब से आप अपने आप को तैयार कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मथुरा की बात करते हैं, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार चारों दिन यहां पर बारिश को लेकर अलर्ट है। अधिकतम तापमान की बात करें तो 36 डिग्री सेल्सियस से लेकर 38 डिग्री सेल्सियस तक आप अधिकतम तापमान की स्थिति देख पाएंगे मथुरा के अंदर। और न्यूनतम तापमान 27 से 29 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहेगा आने वाले चार दिनों के अंदर। लेकिन चारों दिन यहाँ पर मथुरा के अंदर बारिश को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। तो आप मथुरा जाने की तैयारी कर रहे हैं तो बारिश के हिसाब से अपनी तैयारियां कर सकते हैं। असम के सिलचर की बात करते हैं, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार चारों दिन यहां पर भी आप देख पा रहे हैं बारिश की संभावना है। अधिकतम तापमान की बात करें तो 34 और 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास अधिकतम तापमान की स्थिति बनी रह सकती है आने वाले चार दिनों के भीतर। और न्यूनतम तापमान 28 से 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने की संभावना बताई गई है सिलचर के अंदर आने वाले चार दिनों में। लेकिन चारों दिन यहां पर भी बारिश को लेकर पूरी पूरी संभावना बताई गई है। बारिश के हिसाब से आप तैयारियां कर सकते हैं। तमिलनाडु के ऊटी की बात करते हैं, यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार चारों दिन यहाँ पर भी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। अधिकतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस से लेकर 18 डिग्री सेल्सियस तक आप देख पाएंगे। न्यूनतम तापमान 14 से 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रह सकता है आने वाले चार दिनों के भीतर। लेकिन ऊटी में भी आने वाले चारों दिन बारिश को लेकर संभावना जारी की गई है, बारिश होने की संभावना पूरी है। इस हिसाब से आप ऊटी के लिए तैयारी कर सकते हैं। बात करते हैं केरल के कोच्चि की, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार चारों दिन यहां पर भी आप देख पा रहे हैं बारिश होने की पूरी संभावना बताई गई है। अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास कोच्चि के अंदर आने वाले चार दिनों के भीतर आपको देखने को मिल सकता है और न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने की संभावना है आने वाले चार दिनों के भीतर। तो आप कोच्चि जाने की तैयारी कर रहे हैं तो इस प्रकार से बारिश के लिए भी आप तैयार रह सकते हैं और इस प्रकार का तापमान आपको देखने को मिल सकता है।
गुजरात के सूरत की बात करें तो शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार चारों दिन यहाँ पर भी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया जा रहा है। बारिश होने की संभावना है। अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस से लेकर 33 डिग्री सेल्सियस तक आपको देखने को मिलेगी और न्यूनतम तापमान की बात करें तो 25 से 27 डिग्री सेल्सियस तक न्यूनतम तापमान की स्थिति आप देख पाएंगे आने वाले चार दिनों के भीतर सूरत के अंदर। चारों ही दिन यहाँ पर बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। सूरत में भी बारिश हो सकती है। राजस्थान के जयपुर की बात करें, शनिवार रविवार गरज चमक के साथ तेज बारिश होने की संभावना है। फिर सोमवार मंगलवार हल्की फुल्की बारिश आपको देखने को मिल सकती है कई हिस्सों के अंदर जयपुर के। अधिकतम तापमान की बात करें तो 33 डिग्री सेल्सियस से लेकर 38 डिग्री सेल्सियस तक अधिकतम तापमान की स्थिति आपको देखने को मिलेगी आने वाले चार दिनों के भीतर। न्यूनतम तापमान की बात करें तो 26 से 28 डिग्री सेल्सियस के आसपास न्यूनतम तापमान की स्थिति बनी रह सकती है जयपुर के अंदर और गरज चमक के साथ तेज बारिश को लेकर अलर्ट है। मध्य प्रदेश के चित्रकूट की बात करें, शनिवार रविवार बादल छाए रहेंगे, हल्की फुल्की धूप खिलने की संभावना बताई गई है। सोमवार और मंगलवार को मौसम में परिवर्तन है, आपको बारिश की संभावना यहां पर बताई जा रही है। अधिकतम तापमान की बात करें तो 36 डिग्री सेल्सियस से लेकर 37 डिग्री सेल्सियस तक अधिकतम तापमान की स्थिति आप चित्रकूट में देख पाएंगे। न्यूनतम तापमान 26 से 28 डिग्री सेल्सियस के बीच में बना रह सकता है, लेकिन सोमवार और मंगलवार को यहां पर बारिश की अलर्ट जारी किया गया है। तो ये हुई पर्यटन पूर्वानुमान की बात। अब रुख करेंगे अपने एआई एंकर क्रिश का और उनसे जानेंगे कि इस समय अपनी खड़ी फसलों का देखभाल आप कैसे करें और खेती किसानी के, के लिहाज से क्या कुछ खास जानकारी है। क्रिश, क्या कुछ जानकारी आज आपके पास?
नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Kisan. मैं हूं एआई क्रिश और आज हम गुजरात, महाराष्ट्र और कर्नाटक में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। गुजरात के किसान सभी खड़ी फसलों की विशेष देखभाल करें, इनके खेतों में पानी जमा न होने दें। गुजरात में गन्ने की फसल को हवा से बचाने के लिए बांस से सहारा दें या फिर इन्हें बांध लें। गुजरात में किसान कपास के खेतों में जल निकासी की व्यवस्था कर लें। गुजरात में इस समय अरहर की विभिन्न किस्मों की बुवाई की जा सकती है। बुवाई से पहले इनके बीजों को उपचारित जरूर कर लें। महाराष्ट्र के रत्नागिरी के किसान धान, बाजरा और सब्जियों की बुवाई जारी रखें। महाराष्ट्र के पुणे के किसान कपास में रस चूसक कीट के नियंत्रण के लिए नीम के अर्क का छिड़काव कर लें। महाराष्ट्र के नंदुरबार जिले में अदसाली गन्ने की बुवाई की जा सकती है। महाराष्ट्र के सतारा में धान और बाजरा की बुवाई जारी रखें। यहाँ के किसान हल्दी के रोपण के 45 दिन बाद इसमें नाइट्रोजन की पहली खुराक डाल लें। महाराष्ट्र के विदर्भ के किसान उड़द, मूंग, सोयाबीन, अरहर और सब्जियों के खेतों में जल निकासी की व्यवस्था कर लें। कर्नाटक के किसान मूंग को मक्खी के प्रकोप से बचाने के लिए इमिडाक्लोप्रिड का छिड़काव कर लें।
कर्नाटक के किसान सोयाबीन को झुलसा रोग से बचाने के लिए जरूरी दवाओं का स्प्रे कर लें। कर्नाटक में इस मौसम में टमाटर की विभिन्न किस्मों की बुवाई कर लें। कर्नाटक में इस समय आम की मल्लिका, आम्रपल्ली, दशेरी और लंगड़ा जैसी किस्मों के पौधे लगाए जा सकते हैं। यहाँ मूंग और उड़द की फसल को रतुआ रोग से बचाने के लिए हेक्साकोनाजोल का छिड़काव कर लें। कर्नाटक में प्याज की खेती कर रहे किसान इनके खेतों को खरपतवार से मुक्त रखें। यहाँ अंगूर के पौधों को रोगों से बचाने के लिए जरूरी कीटनाशकों का छिड़काव कर लें। इसी तरह कृषि और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।
धन्यवाद क्रिश, ये तमाम महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए। अब वैज्ञानिक दृष्टि से किसान भाई अपनी खेती किसानी में क्या परिवर्तन कर सकते हैं, इसको जानने के लिए रुख करेंगे भारत मौसम विज्ञान विभाग पुणे के वैज्ञानिक डॉक्टर आशुतोष मिश्र जी का। आइए सुनते हैं।
मध्य प्रदेश में एक या दो स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना भी दिखाई दे रही है। इसको देखते हुए किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि खड़ी फसलों एवं बगीचों से अतिरिक्त जल निकासी की व्यवस्था सुनिश्चित कर लें। वर्षा की अवधि के दौरान उर्वरकों तथा कीटनाशकों का प्रयोग पूरी तरह से स्थगित रखें। दक्षिण गुजरात क्षेत्र में धान की नर्सरी से अतिरिक्त वर्षा जल की निकासी की व्यवस्था सुनिश्चित कर लें। धान की रोपाई ही का कार्य जल निकास के बाद ही करें। गन्ने के पौधों को गिरने से बचाने के लिए मजबूत से उनको बांध कर रखें तथा उनकी कुछ पत्तियों को एक साथ बांध दें। सौराष्ट्र कच्छ में मौसम साफ होने तक खरीफ मूंगफली, उड़द, मूंग, तिल, कपास तथा सोयाबीन की बुआई कार्य स्थगित रखें। साथ ही जो फसलें पहले से बोई जा चुकी हैं उनमें से जल निकासी की उचित व्यवस्था भी बनाए रखें। उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों में धान की रोपाई एवं कपास, अरहर, मक्का, मूंगफली तथा रागी की बुआई वर्तमान वर्षा को समाप्त होने के पश्चात ही करें। हल्दी तथा अदरक के खेतों से अतिरिक्त जल की निकासी की व्यवस्था भी सुनिश्चित कर लें। केरल में नारियल के गड्ढों में पानी जमा न होने दें, साथ ही सब्जी के पांडालों को मजबूत बनाए रखें। मध्य प्रदेश में धान, बैगन, मिर्च तथा टमाटर की बुआई वर्तमान वर्षा के दौर के बाद ही करें। छत्तीसगढ़ में धान की बुआई एवं रोपाई के साथ ही सोयाबीन, अरहर, मूंग, उड़द, मक्का तथा बाजरा की बुआई वर्तमान भारी वर्षा के दौर के बाद ही करें। मेघालय में वर्तमान वर्षा के दौरान धान की रोपाई तथा मिलेट की बुआई कार्य स्थगित कर दें। दिल्ली में धान की रोपाई का कार्य किया जा सकता है। इसके अलावा बाजरा, मक्का, मूली, सेम, पालक, चौलाई तथा भिंडी की बुआई भी जारी रख सकते हैं। राजस्थान में धान की रोपाई का कार्य कर सकते हैं। साथ ही मिट्टी में पर्याप्त नमी उपलब्ध होने पर सोयाबीन, मूंगफली, बाजरा, ज्वार, तिल, मक्का, मूंग तथा ग्वार की बुआई का कार्य भी जारी रखा जा सकता है। उत्तर प्रदेश में धान की रोपाई जारी रख सकते हैं।
तो इन बातों का वैज्ञानिक दृष्टिकोण से आप ध्यान रखिए, आप अच्छी उपज ले सकते हैं। बात करेंगे आज की फसल की। आज की फसल में हम बात करेंगे भिंडी की फसल की। भिंडी की फसल की अगर आप बुआई करने की तैयारी कर रहे हैं या फिर लगाने की तैयारी कर रहे हैं तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट के जरिए।
ये मौसम भिंडी की बुवाई के लिए अनुकूल है। उत्तरी भारत के मैदानी इलाकों में गर्मी की फसल जनवरी के अंतिम सप्ताह से मार्च तक और बरसात की फसल जून से जुलाई तक बोई जाती है। एक हेक्टेयर में भिंडी की बुआई के लिए 18 से 22 किलो बीज पर्याप्त हैं। भिंडी की बुआई करने से पहले खेतों को जोतकर तैयार कर लें, खरपतवार को साफ कर लें। बुआई करते समय कतार की कतार से दूरी 30 सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी 13 से 15 सेंटीमीटर रखें। किसान भिंडी की कई किस्मों की बुआई कर सकते हैं, जैसे पूसा मखमली, पूसा सावनी, लाल भिंडी और IHR 31 आदि। पूसा मखमली किस्म की भिंडी की लंबाई 6 से 8 इंच तक होती है। ये भिंडी लंबी, सीधी, चिकनी और हरी रंग की होती है। पूसा सावनी किस्म की भिंडी की लंबाई 10 से 15 सेंटीमीटर होती है। ये लंबी, पतली, नर्म, चिकनी और गहरे हरे रंग की होती है। पूसा सावनी किस्म की एक हेक्टेयर में 80 से 100 क्विंटल तक पैदावार ली जा सकती है। लाल भिंडी लंबी, सीधी और गूदेदार होती है, जबकि IHR 31 किस्म की भिंडी की लंबाई 24 सेंटीमीटर तक होती है। ये मोटे गूदे वाली और हल्के हरे रंग की होती है। अगर बात सिंचाई की करें तो बुआई के तुरंत बाद फसल में पहली सिंचाई करें और फिर दूसरी और तीसरी सिंचाई 3 से 4 दिन के अंतराल पर करें। फसल की अच्छी बढ़वार के लिए खेतों में समय-समय पर निराई गुड़ाई करते रहें।
मौसम खबर में दिखाई गई सभी जानकारियों को आप DD Kisan के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। आपको करना बस इतना है, टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाए जा रहे क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए और सीधा DD Kisan के यूट्यूब चैनल पर पहुंचकर मौसम खबर में दिखाई गई सभी जानकारियों को कहीं भी किसी वक्त बैठकर आप देख सकते हैं। इसके साथ ही आज के मौसम खबर में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि दिखाई गई जानकारियों से किसान भाइयों को लाभ हो रहा होगा। फिर से हाजिर होंगे नई जानकारियों के साथ, तब तक आप बने रहें DD Kisan के साथ और हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।